जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel onlinejobhelp में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं और एक बहुत ही बड़ा अपडेट है आप सभी के लिए, जो सभी candidates Indian army, Indian airforce, Indian navy को ज्वाइन करना चाहते हैं उनके लिए एक बहुत ही बड़ी वैसे खुशखबरी भी है। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले जो लिखा है दोस्तों, ये न्यूज़ 18 का है, ऑफिशियल अनाउंसमेंट किया गया है यहाँ पे, और इसके बारे में आप विशेष तौर से और अच्छी चर्चा भी जान सकते हैं, आप न्यूज़ चैनल के माध्यम से सर्च कर लीजिएगा। ओके, तो retirement age of troops in Indian army और Indian airforce, navy, okay, set to increase, CDS general Bipin Rawat. दोस्तों इन्होंने जनरल बिपिन रावत है, सीडीएस है, उन्होंने कहा है तो कि ये कहा है कि दोस्तों कि आपकी Indian army, Indian airforce, Indian navy तीनों जो सेनाएं हैं उसके अंदर जो Retirement की एज है वो बढ़ाने की सोच रहे हैं और ये जल्द ही लागू होगा। ओके, इन्होंने ये लिखा है। तो ये पूरी खबर इस वीडियो के माध्यम से हम पढ़ने वाले हैं। इनका जो मानना ये बात भी बिल्कुल सत्य है, क्योंकि हर एक जो व्यक्ति है जो कार्य करता है सेना देश के लिए, वो 15 से 17 या 20 साल तक मतलब ये अपनी कार्य करके वो Retirement ले लेता है। ओके, सेना के अंदर तो वो है अपना, ऐसा नहीं होना चाहिए। दोस्तों इन्होंने यहाँ पे लिखा है chief of defence staff general Bipin Rawat ने कहा है कि यहाँ पे जो जवान सेना का जवान होता है, चाहे चाहे वो Indian army का हो या Indian navy, Indian airforce, किसी भी सेना का हो, यानी तीनों सेनाओं में किसी भी सेना का जो मतलब आपका जवान हो, लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि पंद्रह साल, ठीक है, पंद्रह साल तक वो बेनिफिट देता है सेना को और उसका फ़ायदा भी लेता है। उसके बाद में भी उसको फ़ायदा मिलता रहता है, लेकिन सेना को कोई फ़ायदा नहीं मिलता है। ठीक है, तो ये भी यहाँ पे उन्होंने लिखा है। मिनिमम जो एज का क्राइटेरिया है वो भी उन्होंने घटाने को कहा है, यानी जो आप सेवानिवृत्ति यानी Retirement लेते हैं वो पंद्रह से लेकर बीस तक होता है, लगभग मोस्टली इतना ही होता है, किसी में पंद्रह है, किसी में सत्रह है, किसी में बीस है। ये अपना मोस्टली इस इनके द्वारा निर्धारित किया गया है पहले से। तो इनके अंदर इन्होंने कहा है कि हम इसको चेंज करना चाहते हैं आर्मड फोर्स के अंदर। ओके, तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं, इन्होंने जो भी अनाउंसमेंट किया है वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और मुख्य जो बातें इन्होंने यही लिखी है दोस्तों कि जो यदि एक सेना का जो जवान है तो वो इसके अंदर यानी पंद्रह से सत्रह साल तक वो यहाँ पे नौकरी कर सकता है, तो वो तीस साल तक नौकरी क्यों नहीं कर सकता है, क्योंकि हम उनको एक पूरी ट्रेनिंग देते हैं और प्रशिक्षित एक जवान बनाते हैं, तो इसके ऊपर भी बहुत सारा खर्चा आता है। ठीक है, और उसके बाद में बात करें तो इन्होंने ये भी लिखा है कि एक जो मेडिकल जो असिस्टेंट का मतलब जो मेडिकल का काम करता है सेना के अंदर, वो पचास साल की उम्र तक कार्य कर सकता है, तो जवान क्यों नहीं कर सकते। हमारे पास जवानों की कमी नहीं है, लेकिन हम यही चाहते हैं कि जो जवान है उनकी जो सेवानिवृत्ति यानी Retirement का जो एज है उसका क्राइटेरिया हम बढ़ाना चाहते हैं। ठीक है, क्योंकि इसका मुख्य रीज़न भी इन्होंने दिया है गाइज कि क्या है इसका मुख्य रीज़न, यहाँ पे आप पढ़ेंगे, आपके सामने शेयर करने वाले हैं। इन्होंने जब इनसे पूछा गया दोस्तों इन्होंने बताया है कि जो पेंशन देते हैं, ठीक है, यदि आप Retirement लेते हैं तो आपकी पेंशन में बढ़ोतरी करनी पड़ती है और दिनों दिन वर्तमान समय में है। हाँ हम मानते हैं, बिल्कुल सत्य है दोस्तों, मैं ये मैं नहीं कह रहा, ये इन्होंने कहा है, ठीक है, मेरे पे सवाल मत उठा देना। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि जो हम वेतन देते हैं, वेतन को भी बढ़ाना पड़ता है हमको वर्तमान समय को देखते हुए, और जैसे जैसे वेतन को तो वैसे ही लगातार बढ़ रहा है, ठीक है, सभी पोस्ट के लिए या सभी सेना के जितने भी जवान हैं उनके लिए, तो यहाँ पे पेंशन भी बढ़ानी पड़ती है यदि Retirement ले लेता है तो सेना का जो बाहर हो जाता है, सेना के लिए जो खर्चा आता है तो वो क्या है कि बढ़ता ही जाता है, ठीक है, और उसका योगदान फिलहाल है नहीं, तो फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो इसके अंदर क्या है कि पंद्रह से पंद्रह साल ना रखकर आपका पंद्रह से बीस साल नहीं रखकर इसको तीस साल तक बढ़ाया जा सकता है दोस्तों। तो ये बिल्कुल ही जल्द ही लागू हो सकता है क्या, तो सेवानिवृत्ति पहले नहीं ले सकेंगे यदि ऐसा लागू होता है तो। और दोस्तों इसके अंदर इन्होंने इनसे पूछा गया तो इन्होंने ये भी बताया कि मैं जन शक्ति की लागत भी देखता हूँ, ठीक है, जनशक्ति की जो लागत है वो देखता हूँ कि कितना खर्चा कैसे होता है, क्यों होता है, इतना इतनी ज़रूरत नहीं है फिर भी ऐसा होता है, तो इन्होंने ऐसा भी बताया है। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों ये मोस्टली इन्होंने लिखा है कि इसके ऊपर जो जल्द ही एक है मतलब एजेंडा है वो जारी किया जाएगा, ठीक है, जिसके अंदर आपको बता दिया जाएगा कि कितने जो एज रखा जाएगा कि इसके अंदर Indian air force, Indian navy, Indian army के अंदर कौन कौन सी पोस्ट के लिए क्या क्या मिनिमम जो Retirement की एज है वो आपकी रख दी जाएगी। ओके, ये सबसे पहले इन्होंने ट्वीट करके यहाँ पे इन्होंने एक न्यूज़ चैनल के माध्यम से अपना इन जो जहाँ पर इन्होंने बताया था, तो भारत के जो प्रथम सीडीएस है वो जनरल बिपिन रावत है, इससे पहले ये army के चीफ रह चुके हैं। ओके, तो दोस्तों यही खबर थी आज की, तो आप टेंशन मत लीजिए। और इसके अंदर देखिएगा क्या होता है कि नए जवान लेने लेने पड़ते हैं तो क्या होता है एक लंबा प्रोसेस गुजारना पड़ता है, सभी को ट्रेनिंग देनी पड़ती है। और क्या है कि पहले ही वैकेंसी ख़त्म हो जाती है, वहाँ पे पोस्ट खाली हो जाती है, तो वैकेंसी को भी समय पर करवाना पड़ता है जल्दी जल्दी। ओके, तो यह मतलब क्या होगा कि आगे आने वाले समय के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य होगा और ये बहुत ही अच्छा कदम होगा दोस्तों। ओके, तो सभी कैंडिडेट्स को बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय। मिलते हुए एक और नए अपडेट के साथ, तब तक टेक केयर, बाय बाय। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, आपको सही समय पर मिलता रहे।